नमस्कार दोस्तों, राधे राधे। awesomecollectives में आप सभी का एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है। जी हाँ दोस्तों, आज हम फिर उपस्थित हैं एक महत्वपूर्ण जानकारी के साथ। आज के इस वीडियो में हम आपको बताने जा रहे हैं कि होलिका दहन की रात इनमें से करें कोई एक टोटका, बदल जाएगी आपकी किस्मत। जी हाँ दोस्तों, आज का हमारा टॉपिक बेहद इंटरेस्टिंग होने वाला है, तो वीडियो को अंत तक जरूर देखें और अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से कर दें, ताकि इसी प्रकार की रोचक जानकारियाँ आपको समय से मिलती रहें। तो आइए दोस्तों, देर न करते हुए वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों, फागुन मास की पूर्णिमा तिथि को होलिका दहन मनाया जाता है और इस बार यह शुभ तिथि 24 मार्च दिन रविवार को है। होलिका दहन के बाद एक दूसरे को रंग लगाकर होली मनाई जाती है। होली का पर्व जितना रंग बिरंगा है, उतना ही यह पर्व जीवन में रंग भरने वाला है। दरअसल तंत्र शास्त्र में होलिका दहन की रात किए जाने वाले कुछ टोटके और उपाय के बारे में बताया गया है। होलिका दहन की रात इन उपायों को करने से बुरे समय को अच्छे समय में बदल सकते हैं और इस तरह की समस्याओं से निजात भी मिलती है। आइए जानते हैं कि होलिका दहन की रात किए जाने वाले इन उपायों के बारे में। अगर आपको अपने जीवन में उन्नति चाहिए तो उसके लिए आपको क्या करना चाहिए, आइए जानते हैं। होलिका दहन के समय सात पान के पत्ते लें। इसके बाद होलिका दहन की सात बार परिक्रमा करें और हर परिक्रमा करते समय एक पत्ता होलिका दहन की अग्नि में डालें। इस तरह सात परिक्रमा के सात पत्ते होलिका दहन में जाएंगे। ऐसा करने से परिवार में सुख शांति रहेगी और परिवार के सदस्यों की अच्छी उन्नति भी होती है। वहीं दोस्तों, अगर नकारात्मक शक्तियों को दूर करना है तो उसके लिए भी कुछ उपाय बताए गए हैं। कैरियर में उन्नति और बेहतर रोजगार के लिए होली की रात एक नींबू लें और उसको अपने ऊपर से सात बार वार लें। फिर नींबू को किसी चौराहे पर ले जाकर उसके चार टुकड़े कर दें। इसके बाद नींबू के एक एक टुकड़े को चारों दिशाओं में फेंक दें और घर वापस आ जाएं। ध्यान रखें कि उसके बाद पीछे मुड़कर ना देखें। ऐसा करने से कैरियर और रोजगार से संबंधित सभी समस्याएं समस्याओं से मुक्ति मिलती है और नकारात्मक शक्तियां भी दूर रहेंगी। दोस्तों, अब बात करते हैं, अगर आप चाहते हैं कि आपके घर में भी बरकत बनी रहे तो उसके लिए क्या करना चाहिए। होलिका दहन की अग्नि की बची हुई राख को घर लाकर लाल कपड़े में बांध लें और फिर उसको धन रखने वाले स्थान पर अपनी तिजोरी में रख दें। ऐसा करने से आपके घर में बरकत आएगी और कर्ज से भी मुक्ति मिलेगी। साथ ही होलिका दहन की भस्म का टीका संभव हो सके तो हर रोज़ लगाएं। ऐसा करने से ग्रह बाधा, प्रेत बाधा समेत कई बाधाएं दूर हो जाएंगी। वहीं दोस्तों, अगर आप चाहते हैं कि माता लक्ष्मी की कृपा आप पर सदा बनी रहे तो इसके लिए भी कुछ उपाय बताए गए हैं। फागुन पूर्णिमा की रात को होलिका दहन का पर्व किया जाता है और पूर्णिमा का संबंध माता लक्ष्मी से है, इसलिए होलिका दहन के समय माता लक्ष्मी का ध्यान करें और श्री सूक्तक का पाठ करें और शक्कर की आहुति भी दें। साथ ही कार्य सिद्धि के लिए तीन गोमती चक्र को लेकर अपनी प्रार्थना को बोलते हुए अग्नि में डालकर प्रणाम करें। ऐसा करने से माता लक्ष्मी की कृपा प्राप्त होगी और आर्थिक स्थिति मजबूत होती है। दोस्तों, आशा करती हूँ कि ये होली आपके लिए बहुत ही मंगलमय और शुभकारी हो। धन्यवाद दोस्तों, राधे राधे।